कोटा की भीमगंज मंडी थाना पुलिस ने एक बड़ी कारवाई करते हुए अफरन करताओं के चंगुल से एक युवक को साकुशल बचा लिया और मामले में मुख्या रूपी के भाई को गिरफतार भी कर लिया है सी आई हर्शुराच सिंग ने बताया कि 28 नवंबर को परिवादी पूनम शर्मा ने रिपोर्ट दी कि उसके पती पवन को स्टेशन शेत्र से कुछ व्यक्ती जबरन कार में बिठा कर ले गए जिसके बाद पुलिस टीम ने गठन करके आरूपियों की तलाश शुरू की और अ पूनम सर्मा ने ठाने का के सुचना दी थी और मुकदमा दर जिकर आया कि उसके पती को केसा उसमेनी है जो बांजी कुई का रेने वाला है वे उसके साथी आंचे अन्ने वेक्ती आये और स्टेशन एरिया से उसके पती पावन सर्मा को जबरन कार में बिठा करके ले गए